हेलो दोस्तों, तो आज मैंने बूटस्ट्रैप का एक टेम्पलेट उठाया है और किस तरीके से हम map method का यूज़ करके index H T M L file में मैप कर सकते हैं हम किसी भी कार्ड को, किसी भी बटन्स के सभी। तो अगर आपको HTML में कुछ बनाना है तो इस तरीके से आपको इतने कार्ड बनाने के लिए इतनी बार कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा, तो वो ना करके हम आप map method का यूज़ करेंगे। तो उसके लिए स्क्रिप्ट डॉट जे एस बनाएंगे एक फ़ाइल, या फिर आप इसमें भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। और वहाँ से हम उस चीज़ को रेंडर करेंगे। तो सबसे पहले हम जाते हैं और यहाँ देखो मैंने सबसे पहले ये एरे बना रखा है एक, उसके अंदर तीन कार्ड मतलब कि तीन प्रोजेक्ट कर रखे मैंने भी, ये मान के चलो आप, ठीक है। आप ये जितने आपके प्रोजेक्ट ऐड होते जाए वो आप ऐड करते जाओ, ऐड करते जाओ, तो आपको केवल वहाँ ऐड करना होगा, ना कि यहाँ पर कॉपी पेस्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर इसको इंपोर्ट कर दिया, यहाँ पर लिंक कर दिया, आप बोल सकते हो। तो चलो अब शुरू करते हैं। मैं आपको ये वाला कार्ड ये रहा, ठीक है। तो हम सब सबसे पहले सबको हटा देंगे क्योंकि यहाँ इसकी ज़रूरत होने वाली नहीं है। तो एक कॉन्स्ट बनाते हैं और जो अपना जो जहाँ पर हम ये कार्ड डालने वाले उसका जो मेन कंपोनेंट है, जो जिसके अंदर हम मैप करेंगे, उसके अंदर एक क्लास देते हैं, ठीक है। जैसे कि रो है, इसके अंदर हम एक क्लास का नाम दे देंगे, कुछ भी रो भी ले सकते हैं, लेकिन रो एक कॉमन है तो हम वो यूज़ नहीं करेंगे, कुछ नया यूज़ करेंगे, ठीक है। तो लाइक मेन कंटेंट कुछ ऐसा, और ताकि और जो भी चीज़ होगी, क्योंकि इसके अंदर कॉलम है तो वो कॉलम हम मैप करवाएंगे, ठीक है। तो मैंने मेन कंटेंट लिया और अब इसको सेलेक्ट कर लेंगे JavaScript के through, document dot query selector, और जो भी क्लास थी, जो कि हमारी क्लास थी डॉट मेन कंटेंट, ठीक है। अब हमने मेन कंटेंट में उसको डाल लिया। उसके बाद हम जो भी अपने HTML था, HTML करने के लिए हम एक वेरिएबल बनाएंगे कि सो HTML नाम से कुछ भी, और map method स्टार्ट करेंगे। map method में सबसे पहले जो भी अपना एरे है उसको मैप करवाएंगे डॉट मैप, और जो पहला आर्ग्यूमेंट होगा वो होगा आइटम, मतलब पर्टिकुलर एक ऑब्जेक्ट होगा, जो पहला ऑब्जेक्ट, दूसरा ऑब्जेक्ट और दूसरा होगा इंडेक्स। इंडेक्सिंग जो होती है किसी भी मैप की, एरे की। ना एक फंक्शन कॉल करवाया, इसको एरो फंक्शन है, और हम यहाँ पर बैकटिक्स का यूज़ करके वो जो अपना कंपोनेंट है जो हम मैप करवाना चाहते हैं उसको हम HTML से कॉपी करेंगे और उसको एग्जैक्ट ऐसा का ऐसा आपको दिखाने के लिए मैं कॉपी करता हूँ। और अभी देखना, अब मैं वहाँ से उसको डिलीट कर दूंगा ताकि आपको क्लियर हो जाए, ठीक है। सब और सबसे पहले जो अपना मेन कंटेंट है उसमें डॉट इनर HTML का यूज़ करके, क्योंकि आपको पता है इनर HTML से हम कोई भी चीज़ HTML के अंदर दिखा सकते हैं यूजिंग JavaScript. तो डॉट इनर HTML करके जो भी अपना मैप के अंदर जो भी एक एक कंपोनेंट है उसको हम सो HTML में डाले रखा है पहले, तो इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है। और हम ये सारा का सारा यहाँ से रिमूव कर देंगे। अब आप देखना कोड कितना क्लीन होता है। ये मैंने बिल्कुल हटा दिया।
तो अब हमें यहाँ पर एक भी चीज़ लिखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम जो भी रेंडर करवाएंगे वो स्क्रिप्ट जो जेएस से करवाएंगे, यानी कि JavaScript के थ्रू करवाएंगे। ओके ठीक है, तो ये रीलोड किया। अब अब अपना प्रोजेक्ट जो था एरे था वो लेंथ थ्री का था, तो यहाँ पर तीन एरे आ गए। लेकिन अगर हमें और एरे चाहिए, मतलब और एक और कार्ड चाहिए, तो कॉपी पेस्ट करके और उसका नाम आईडी वगैरह चेंज कर। आईडी इसलिए क्योंकि मैप के अंदर आईडी एक यूनिक होना चाहिए, एरे के अंदर एक ऑब्जेक्ट की एक आईडी होनी चाहिए, कंपलसरी नहीं है लेकिन एक बेस्ट Method बोल सकते हो आप। तो देखो चार अपने पास हो गए, पाँच करोगे तो पाँच हो जाएंगे। चलो अब हम टाइटल को भी डायनेमिकली यहाँ पर चेंज करते हैं। अभी एक कॉमन आ रहा है तो हमने ऊपर प्रोजेक्ट ले रखा है, लेकिन देखो अगर आप गलत लिखते हो आइटम डॉट टाइटल तो बिल्कुल ही गायब हो जाएगा, कुछ आएगा ही नहीं। लेकिन जो हमने मैप के अंदर जो पहला आइटम है लाइक प्रोजेक्ट है, जो हमने पहला आर्ग्यूमेंट दे रखा है, उसके थ्रू हम यहाँ पर रेंडर करवाएंगे। तो जैसे कि प्रोजेक्ट और जो भी एरिया के अंदर ऑब्जेक्ट के अंदर हमने टाइटल दे रखा है तो प्रोजेक्ट डॉट टाइटल करेंगे। तो आप देखना ये first project, second project, third project, तो डायनेमिकली हम यहाँ पर इसको दिखा सकते हैं। ठीक है, इसी तरीके से हम अपना बाकी सबटाइटल दिखा सकते हैं, इमेज को हम डायनेमिकली रेंडर करवाएंगे, आईडी की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके से हम अपना पूरा कार्ड डिज़ाइन कर लेंगे। ये देखो तो, तो कितना आसान हो गया। अगर हमें सौ प्रोडक्ट दिखाने हैं तो अब हमें कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। हम केवल जो अपना एरे बनाया प्रोजेक्ट एरे, उसके अंदर जाकर एक नया ऑब्जेक्ट ऐड कर देंगे, उसकी वैल्यू चेंज कर देंगे, बस इतना ही हमें काम करने की ज़रूरत है। और सिंपल से हमने एक map method यूज़ किया है, उसके अंदर एक पहला आर्गूमेंट, दूसरा इंडेक्स है। इंडेक्स का ज़्यादा यूज़ है किया नहीं हमने यहाँ पर। और जो भी अपना एक एक आइटम मिल रहा है, हर मैप पर हमें एक आइटम मिलेगा, हम उस आइटम को हम सो HTML में भेज रहे हैं, और जैसे वो जा रहा है तो इनर HTML में वो अपेंड होता जा रहा है और अपने को स्क्रीन पर दिख रहा है। ठीक है, तो जो एक वैसे बेस्ट Method है कि हम इसको विंडो डॉट इवेंट लिसनर लगाते हैं, और जब भी लोड हो फर्स्ट टाइम JavaScript या फिर पेज लोड हो तो डॉम कंटेंट लोड का यूज़ करके एक फंक्शन कॉल करवाएंगे, और ये काम जो भी हम कर रहे थे बाहर उसको उसके अंदर करवाएंगे। तो हम इसको भी कॉपी पेस्ट करते हैं, कट कर लेते हैं और अंदर डाल लेते हैं। ये एक बेस्ट प्रैक्टिस है, अगर आप बाहर भी कराओगे तो काम तो आपको पता कर ही रहा था, बट एक अच्छे डेवलपर हो तो प्लीज़ ट्राई करो कि अच्छी अच्छी चीज़ें ही करो। तो अगर आप ऊपर स्क्रिप्ट यूज़ करते हो तो यहाँ पर ये काम नहीं करेगा। ठीक है, तो जब भी, भी आप स्क्रिप्ट डॉट जैसा JavaScript फाइल यूज़ करो तो उसके बॉडी जहाँ पर क्लोज होती है उसके जस्ट ऊपर कॉपी पेस्ट करो। ठीक है, लिंक करो। <clears throat> और अब कुछ नहीं, थोड़ा सी एस एस ऐड कर लेते हैं ताकि थोड़ा ऊपर स्पेस हो, क्योंकि हम फ्यूचर में भी यही चीज़ यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। हम जितने भी प्रोजेक्ट बनाऊंगा मैं इसी फाइल में बनाऊंगा, किस तरीके से गिटहब को यूज़ करेंगे हम और सी एल आई यूज़ करेंगे, वो सब मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा किस तरीके से हम लाइव करते हैं साइट को, वो सब, ठीक है। तो मेरे जितने प्रोजेक्ट आएंगे इसी रिपोजिटरी में आएंगे गिटहब की, जिसका मैं आपको बायो में लिंक दे दूंगा, बायो में डिस्क्रिप्शन में, तो आप विजिट करके अगर आपको कोड समझना है तो वहाँ जाकर देख सकते हो। कॉपी पेस्ट करना मत बिल्कुल भी, प्लीज़ अपने से ट्राई करना, और ठीक है। और, और भी मैं बहुत सारे फिल्टर किस तरीके से यूज़ करते हैं, रिड्यूस किस तरीके से यूज़ करते हैं, वो लेकर आऊँगा बाद में। लेकिन अब छोटी सी सी एस एस हमने, ताकि थोड़ा सा एक लुक अच्छा लगे, इसलिए हमने यूज़ की है। और इसका कोई बड़ा, और मैंने अभी बूटस्ट्रैप यूज़ किया है, तो आप लोग चाहो तो बूटस्ट्रैप यूज़ करो, खुद से कोड लिखो, H T M L up to you है, लेकिन JavaScript के सारे कॉन्सेप्ट हमें क्लियर होने चाहिए, ठीक है। तो चलो एक और मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से अब नीचे आ जाएगा, क्योंकि हमने बूटस्ट्रैप यूज़ किया है तो जैसे उसकी विड्थ खत्म होगी वो ऑटोमेटिक नीचे भेज देगा, स्पेस बिटवीन वगैरह वाला वो फ्लेक्स का यूज़ करता है वो बूटस्ट्रैप, ओके। लेकिन थोड़ा कार्ड के अंदर में स्पेसिंग ऊपर थोड़ा गैप देना है, मार्जिन देना है, तो हम स्टाइल लगा लेंगे। देखते हैं यहाँ से, क्योंकि यहाँ पर ऑटो सजेशन होते नहीं है, तो थोड़ा देखते हैं, नहीं तो अपने इंडेक्स डॉट HTML में जाकर वहाँ पर सी एस एस लिखकर हम यहाँ कॉपी पेस्ट करेंगे। आप भी यही क्या करो, नहीं तो बाद में फिर फंसोगे। चलो ठीक है, देखते हैं कुछ काम आता है तो। ये देखो ये हो गया कांड, कोई बात नहीं। चलो हम इंडेक्स डॉट HTML में जाते हैं, वहाँ से ऐसा लिख कर यहाँ पर कॉपी पेस्ट करते हैं। बट ध्यान रहे कि आपको एटलीस्ट JavaScript का कोड खुद से लिखना है, ठीक है। और कोशिश करना कि आप JavaScript अगर सीख रहे हो तो HTML और सी एस एस के लिए कोई थर्ड पार्टी यूज़ करो, like Bootstrap and Tailwind, Material U I, कुछ भी जो आपको ठीक लगे। तो हमने यहाँ से स्टाइल कॉपी करेंगे और वहाँ कॉपी पेस्ट कर देंगे। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। इस JavaScript का एक मैं पूरा सीरीज़ लेकर आऊँगा, प्रोजेक्ट सिखाऊंगा आपको, छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा, खुद भी सीखूंगा कहीं से और आपको सिखाऊंगा, ठीक है। ऐसा कोई मैं बहुत बड़ा डेवलपर नहीं हूँ, लेकिन हम मिलकर सीखेंगे। और कुछ प्रॉब्लम हो तो बिल्कुल आप इंस्टाग्राम पर या फिर कहीं पर भी जहाँ आपको कॉन्टैक्ट मैं नीचे दे दूँगा, वहाँ पर आप मैसेज कर सकते हो। मैं बिल्कुल हैप्पी होऊंगा आपकी हेल्प करके। Bye, good night.